सर्वप्रथम तो जय श्री कृष्ण। आज हम लोग बुद्धिवादी दार्शनिक लाइबनिज के पूर्व स्थापित सामंजस्य का सिद्धांत, जो उसका नियम है, क्या है, इसको जानेंगे तथा इसी के साथ प्रत्ययों का जन्मजात स्वरूप उसी के द्वारा इस पर क्या विचार है लाइबनिज का, उसको भी जानेंगे। परीक्षा के दृष्टि से बड़ा ही महत्वपूर्ण है, इस पर जरा ध्यान दें आप लोग और ध्यान से सुने। देखिए, लाइबनिज कहता है, पहले थोड़ा जान लेते हैं, जो लाइबनिज है यह जर्मन बुद्धिवादी, अद्वैतवादी तथा बहुतत्ववादी दार्शनिक है। इन्होंने विश्व की सम्यक विवेचना करने तथा द्रव्य में संकल्प स्वातंत्र की प्रतिष्ठा करने के लिए अनंत द्रव्यों की सत्ता को स्वीकार किया तथा बताया कि द्रव्य द्रव्य का एकमात्र गुण है चेतना तथा इन चेतन द्रव्यों को चिद अणु की संज्ञा दी। लाइबनिज के अनुसार इन चिद अणुओं को ईश्वर ने उत्पन्न किया तथा चिद अणुओं के बीच संबंध तथा जगत में एक रूपता, व्यवस्था, नियमबद्धता तथा इनकी स्वतंत्र सत्ता की स्थापना के लिए चिद अणुओं के भीतर प्रभाषण तथा इच्छड़ डालकर इन्हें गवाक्षहीन कर दिया। इसके पश्चात इन्हें व्यवस्थित क्रम में रखा। इस व्यवस्था के कारण ही जगत में विस्तार का जो विस्तार है, विस्तार का मिथ्या आभास होता है। इन चिद अणुओं में चेतना की मात्रा में अंतर होने के कारण इनकी क्रियाशीलता में अंतर पाया जाता है, जिससे ये विश्व को भिन्न भिन्न रूपों में प्रतिबिंबित करते हैं। कोई चिदणु विश्व को किस प्रकार प्रतिबिंबित करेगा, यह व्यवस्था ईश्वर ने चिदणुओं को उत्पन्न करते समय ही कर दी थी, क्योंकि उसे सब कुछ पहले से ही ज्ञात था कि कब किस चिद अणु में किस प्रकार का प्रभाषण पैदा होगा और तब बाकी के चिद अणुओं में किस प्रकार का इच्छड़ पैदा होगा। इसे ही पूर्व स्थापित सामंजस्य कहते हैं।
उल्लेखनीय है कि चिद अणुओं का यह परिवर्तन साहचर्य होने के कारण बाहर से संबंधित प्रतीत होता है। इनके बीच किस प्रकार की क्रिया प्रतिक्रिया नहीं होती, बल्कि प्रत्येक चिदणु अपने आत्मनिहित लक्ष्य की ओर गतिशील है। परिणाम स्वरूप चिद अणुओं की विशिष्टता तथा अनेकता होते हुए भी इनमें लक्ष्य की एकरूपता पाई जाती है। किंतु इस पूर्व स्थापित सामंजस्य को स्वीकार करने पर समस्या यह है कि जगत में सर्वत्र संगति ही विद्यमान नहीं है, बल्कि असंगति भी है। साथ ही संकल्प स्वातंत्र तथा नैतिकता पर भी प्रश्न चिन्ह लगता है। अब प्रत्ययों का जन्मजात स्वरूप क्या है, इसको भी थोड़ा देख लेते हैं हम लोग हैं। लाइबनित्ज की मान्यता है कि प्रत्यय जन्मजात होते हैं, क्योंकि सभी प्रत्यय गवाक्षहीन चिद अणु के अंदर हैं। लाइबनित्ज के अनुसार ईश्वर ने चिद अणुओं में प्रभासन एवं इच्छण डालकर उन्हें गवाक्षहीन कर दिया। इस प्रकार कोई भी चिद अणु अंदर से बाहर नहीं जा सकता तथा प्रत्यय जन्मजात हैं, परंतु वे सभी एक ही अवस्था में नहीं रहते। प्रत्ययों में अस्पष्टता प्रभासन के कारण होती है। अस्पष्ट व अनिश्चित प्रत्यय को इंद्रिय ज्ञान कहते हैं एवं अस्पष्ट प्रत्यय को विचार कहते हैं। बुद्धि तथा तथ्य विषयक सत्यों में भेद क्या है, लाइबनिज का इस पर क्या विचार है, इसको भी जानते हैं। लाइबनिज के अनुसार सभी ज्ञान संवेदनाओं से आरंभ होते हैं। संवेदनाएं बाहर से चिद अणुओं के भीतर प्रवेश नहीं करती। जो संवेदना है वह बाहर से प्रवेश नहीं करती है, क्योंकि चिद अणु गवाक्षहीन है। इसने पहले ही बताया ये चिद अणु है वह गवाक्षहीन है, विंडोलेस मतलब खिड़की नहीं है। गवाक्षहीन मतलब विंडोलेस मतलब खिड़की नहीं है, न कोई बाहर से, मतलब जैसे हवा होता है खिड़की से अंदर जा सकता है, या घर के गंदगी जो है खिड़की के माध्यम से बाहर आ सकती है। तो जब विंडोलेस है, कोई खिड़की है ही नहीं, तो न अंदर की चीज़ बाहर आएगी न बाहर की चीज़ अंदर जा सकती है। इसका कहना ये है।
संवेदनाएं चिद अणुओं के भीतर ही उत्पन्न होती हैं। अब जो अंदर की ये अंदर ही है। लाइबनिज के अनुसार संवेदना जन्मजात है। संवेदनाओं को ग्रहण करने के लिए बुद्धि प्रागनुभविक होती है। लाइबनिज के अनुसार ईश्वर ने चिद अणुओं की रचना की तथा प्रत्येक चिद अणु में विराट विश्व छिपा है। मतलब जो चिद अणु बनाया है, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा, उसमें यही विश्व का पूरा जो विश्व सब दिखता है एक चिद अणु में पूरा एक प्रतिबिंब मान के चलिए उसमें सब छिपा हुआ है, जिसमें सभी कालों का ज्ञान निहित है। प्रत्येक चिद अणु संपूर्ण विश्व को प्रतिबिंबित करता है। ईश्वर ने चिद अणुओं की संपूर्ण संभावना को जानता है। इससे ज्ञात होता है कि समस्त घटनाएं उसके स्वरूप से ही संपादित होती है। चिद अणुओं की संपूर्ण संभावना ईश्वर पर निर्भर होती है। लाइबनिज कहता है कि ईश्वर चिद अणुओं के माध्यम से अपने उद्देश्य की पूर्ति करता है, इसलिए चिद अणुओं का स्वरूप ईश्वर की इच्छा पर निर्भर होने के कारण आयतित हो जाता है। तो ये हम लोगों ने जो लाइबनिज जो बुद्धिवादी दार्शनिक है उसके हम लोगों ने पूर्व स्थापित सामंजस्य का नियम, प्रत्ययों का जन्मजात स्वरूप, बुद्धि तथा तथ्य विषयक सत्यों में भेद, इनको हम लोगों ने जाना। ये बुद्धिवादी दार्शनिक जो है लाइबनिज का था। थोड़ा हम देखते हैं कि ईश्वर के अस्तित्व के प्रमाणों का महत्व क्या है। देखिए, ईश्वर के प्रमाणों में पूर्ण तार्किकता होने के बावजूद धार्मिक दृष्टि से इनका महत्व है। अशुभ की व्याख्या तथा नैतिक सामंजस्य में सहायक धर्म तथा दर्शन में तालमेल का प्रयास किया गया है। डेकार्ट के निमित्तेश्वरवाद, स्पिनोजा के सर्वेश्वरवाद के बाद नवीन एवं विशिष्ट प्रकार के कर्ता के रूप में ईश्वर की प्रतिष्ठा करने का प्रयास किया गया है। मतलब ये लाइबनिज का था, वह ईश्वर को किस प्रकार से प्रतिष्ठित किया है। तो आज हम लोगों ने इनके सिद्धांतों को जाना लाइबनिज के। तो आज के लिए इतना ही, फिर किसी दिन किसी और दार्शनिक को लेकर उपस्थित होंगे। तक के लिए जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण। सर्वप्रथम तो जय श्री कृष्ण। आज हम लोग अनुभववाद जो पाश्चात्य दर्शन में है, अनुभववाद क्या है इसको जानते हैं। तो देखिए, अनुभववाद का थोड़ा सा परिचय लेते हैं कि अनुभववाद में क्या होता है। अनुभववाद वह ज्ञान मीमांसाई सत सिद्धांत है जिसके अनुसार इंद्रियानुभव ही वास्तविक ज्ञान का एकमात्र स्रोत है। अर्थात अनुभव के द्वारा, इंद्रिय अनुभव के द्वारा जो ज्ञान होता है, जो ज्ञान मिलता है, वही ज्ञान को ये परफेक्ट मानते हैं। अनुभववाद की मान्यता है कि वास्तविक ज्ञान की प्राप्ति केवल बुद्धि द्वारा कदापि नहीं हो सकती। बुद्धिवाद बुद्धि को ही ज्ञान का नियामक एवं उपादानात्मक दोनों तत्व मानता है, किंतु अनुभववाद के अनुसार बुद्धि केवल नियामक तत्व है, वह उपादानात्मक तत्व का स्थान कभी ग्रहण नहीं कर सकती। यदि हमें कोई ऐसा ज्ञान प्राप्त करना है जो वास्तविक और वस्तुनिष्ठ हो, तो वह ज्ञान केवल अनुभव द्वारा ही प्राप्त किया जा सकता है। बुद्धिवाद एवं अनुभववाद के बीच जो दूसरा भेद है वह यह है कि बुद्धिवाद केवल उसी ज्ञान को ज्ञान की संज्ञा देगा जिसमें अनिवार्यता एवं सार्वभौमिकता का गुण विद्यमान हो, किंतु अनुभववाद के लिए इस प्रकार का कोई प्रतिबंध नहीं है। वह ज्ञान के विषय में पर्याप्त उदार है। उसके अनुसार ज्ञान अनिवार्य एवं संभाव्य दोनों हो सकता है।
यदि ज्ञान अनिवार्य है तो वह केवल विश्लेषणात्मक ही होगा। इसके विपरीत यदि ज्ञान संभाव्य है तो वह वस्तु जगत के विषय में होने के कारण संश्लेषणात्मक ही होगा। ब्रिटिश दर्शन सदा ही अनुभववादी दर्शन रहा है। लॉक, बर्कले एवं ह्यूम अनुभववाद के प्रतिनिधि दार्शनिक रहे हैं। तो देखिए, अनुभववाद इसमें दर्शन जो दार्शनिक हैं वो हैं लॉक, बर्कले और ह्यूम। ये तीन ऐसे दार्शनिक थे जो अनुभववाद को आगे ले गए। तो लॉक के बारे में थोड़ा जानते हैं, जो अनुभववादी दार्शनिक लॉक है, इसके बारे में थोड़ा सा कुछ जान लेते हैं कि ये कौन थे, कहाँ के रहने वाले थे। लॉक ब्रिटिश अनुभववादी दार्शनिक हैं। लॉक से पूर्व दर्शन का प्रधान विषय तत्वमीमांसा था। यदि ज्ञान मीमांसा की चर्चा भी की जाती थी तो तत्व विज्ञान के एक अंग के रूप में। लॉक ऐसे प्रथम दार्शनिक था जिसने दर्शन के केंद्र बिंदु से तत्व मीमांसा को हटाकर ज्ञान मीमांसा को प्रतिष्ठित किया, क्योंकि उसकी मान्यता थी कि जब तक ज्ञान के स्रोत, स्वभाव, प्रमाण्य तथा सीमा का निर्धारण नहीं हो जाए, तब तक हमें तत्व के अनुसंधान के लिए प्रवृत्ति नहीं होना चाहिए। लॉक वैज्ञानिक थे और विज्ञान के महत्व को दर्शन के क्षेत्र में स्पष्टतः इन्होंने ही स्वीकार किया। उस समय के प्रसिद्ध रासायनिक बामल लॉक के महान मित्र थे। सीडेनहम नामक चिकित्सा शास्त्री से लॉक प्रभावित थे तथा न्यूटन के गणित के सिद्धांत में भी इनकी रुचि थी। लॉक की ही ज्ञान मीमांसा को ह्यूम ने विकसित रूप में प्रेषित किया तथा आगे चलकर कांट ने ह्यूम को आधार बनाया। लॉक की ज्ञान मीमांसा में ज्ञान के उद्भव की प्रधानता है।
जबकि कांट की ज्ञान मीमांसा में ज्ञान के स्वभाव व प्रमाण की प्रधानता है। इसीलिए लॉक की ज्ञान मीमांसा मनोवैज्ञानिक मात्र रह गई है, जबकि कांट की ज्ञान मीमांसा दर्शन के पर्याय के रूप में जाने जाने लगी। डेकार्ट की चिंतन प्रणाली वह दार्शनिक पद्धति ने लॉक के मन को प्रभावित किया। यही कारण है कि लॉक की ज्ञान मीमांसा डेकार्ट की तत्व मीमांसा पर ही आधारित है। लॉक का ज्ञान मीमांसाई द्वैतवाद डेकार्ट के तत्व मीमांसाई द्वैतवाद का ही एक संस्करण है। डेकार्ट के तत्व डेकार्ट के द्वैतवाद की मान्यता थी कि जड़ तथा मन एक दूसरे को प्रभावित नहीं कर सकते, क्योंकि दोनों विपरीत स्वभाव के हैं। इसके आधार पर ही लॉक ने अपने ज्ञान मीमांसाई द्वैतवाद का प्रतिपादन किया तथा कहा कि यद्यपि जड़ तथा मन विरोधी स्वभाव के हैं, किंतु इंद्रियों के माध्यम से इनमें संबंध स्थापित होता है तथा इंद्रियानुभव के द्वारा मन को सरल प्रत्यय प्राप्त होते हैं, जिनसे क्रिया करके मन जटिल प्रत्ययों का निर्माण कर लेता है तथा ज्ञान की उत्पत्ति हो जाती है। अतः स्पष्ट है कि लॉक ने ज्ञान की उत्पत्ति में अनुभव तथा बुद्धि दोनों की भूमिका स्वीकार की, इसलिए इनके ज्ञान मीमांसा में द्वैत पाया जाता है। प्रत्यय था उसका वर्गीकरण क्या है उसको थोड़ा सा हम लोग देखते हैं। थोड़ा सा हम लोग इधर देख लेते हैं कि जटिल प्रत्यय और देखिए लॉक के अनुसार जटिल प्रत्यय तीन प्रकार के होते हैं, विकार के जटिल प्रत्यय, द्रव्य के जटिल प्रत्यय और संबंधों के जटिल प्रत्यय। विकार के जटिल प्रत्यय क्या हैं?
विकार के जटिल प्रत्ययों की स्वतंत्र सत्ता नहीं होती, ये द्रव्य पर निर्भर होते हैं। विकार के प्रत्यय दो प्रकार के होते हैं, सरल विकारों के जटिल प्रत्यय व जटिल विकार। प्रथम प्रकार के प्रत्यय एक ही प्रकार के सरल प्रत्ययों से बनते हैं, जैसे एक दर्जन, सौ, एक शेर आदि। द्वितीय प्रकार के जटिल प्रत्यय विकार होते हैं, जो अनेक सरल प्रत्ययों के सम्मिश्रण से बनते हैं, जैसे सौंदर्य का प्रत्यय। द्रव्य के जटिल प्रत्यय। द्रव्य के जटिल प्रत्यय स्वतंत्र वस्तुओं का प्रतिनिधित्व करने वाले सरल प्रत्ययों के सम्मिश्रण से बनते हैं। इसका लॉक के दर्शन में महत्वपूर्ण स्थान है। द्रव्य गुणों के जटिल प्रत्ययों से बनता है, जो विशिष्ट वस्तुओं का प्रतिनिधित्व करता है। उदाहरण, यदि आकार के प्रत्यय में गति, विचारशीलता आदि प्रत्ययों को मिलाकर उसमें द्रव्य को संयुक्त कर दिया जाए तो मनुष्य का प्रत्यय बनता है। मनुष्य का प्रत्यय व्यक्तिगत द्रव्य का प्रत्यय है। संबंधों के जटिल प्रत्यय। संबंधों के जटिल प्रत्यय किसी बाह्य वस्तु का प्रतिनिधित्व नहीं करते। वे सरल प्रत्ययों के आधार पर बुद्धि के द्वारा स्वयं बना लिए जाते हैं। संबंध के प्रत्यय स्वयं ही अपना प्रतिनिधित्व करते हैं, जैसे कार्य कारण का संबंध प्रत्यय है। प्रत्ययों के स्वरूप और उत्पत्ति को समझने के लिए गुणों के स्वरूप को जानना आवश्यक है। लॉक ने गुणों के स्वरूप पर गंभीर अनुशीलन, द्वितीय गुणों की अवधारणा विवादास्पद रही। अतः प्राथमिक गुण और द्वितीय गुणों के स्वरूप पर विचार करना प्रासंगिक हो जाता है। तो इस प्रकार से हमने जटिल प्रत्ययों के बारे में जाना और लॉक के जीवन के बारे में थोड़ा जाना और बुद्धिवाद छोड़ के हम लोगों ने आज अनुभववाद को भी जाना कि अनुभववाद क्या होता है, अनुभववाद दर्शन क्या है। जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण।